मुख्यमंत्री योगी अगर अयोध्या से चुनाव लड़ते हैं तो इसका असर न सिर्फ अवध की तमाम सीटों पर बल्कि समूचे पूर्वांचल पर भी पड़ेगा। तो गोरखपुर की सीट तो मुफीद हुई ना फिर मुख्यमंत्री के लिहाज।
ये वीडियो देखा आपने, ये आज तक की एंकर है चित्रा त्रिपाठी। कैसे इस देश में टीवी अखबार जो है वो बीजेपी के लिए बैटिंग कर रहा है, उसका जीता जागता ये नमूना है। जब योगी जी अयोध्या से लड़ रहे थे तो भी फायदा हो रहा था, और अब जब वो गोरखपुर से लड़ेंगे तो भी फायदा होगा। तो मैं इसलिए कहता हूं कि इस देश में बीजेपी के साथ जो सबसे बड़ा गठबंधन है वो मीडिया का है। लेकिन आज बहुजन समाज के जो सबसे दर्दनाक दिन है, आज ही के दिन छह साल पहले रोहित वेमुला शहीद हुए थे, उनकी संस्थानिक हत्या हुई थी, और उसको लेकर आज पूरा socialmedia, पूरा देश गमगीन है और उनको याद कर रहा है। लेकिन सोचिए कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ क्या लिखते हैं। रोहित वेमुला की जो हत्या हुई थी संस्थानिक, वो जाति की वजह से हुई थी। योगी आदित्यनाथ कहते हैं, पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर सूर, जाति जाति का शोर मचाते केवल कायर कूर। इनसे पूछिए कि धर्म का शोर कौन मचाता है, डरपोक या कायर। और इसका जवाब दिया योगी आदित्यनाथ को कि योगी आदित्यनाथ, दिलीप मंडल ने उनको जवाब दिया है, जी समझ गया, 21 डीएम ठाकुर, 20 एसपी एसएसपी ठाकुर, ये है यूपी में जातिवाद। और योगी जी कह रहे हैं कि जाति धर्म के नाम पर सबसे ज्यादा राजनीति करने वाला, जाति के हिसाब से कैंडिडेट देने वाला बीजेपी कहता है कि जाति खत्म। मैं फिर कह रहा हूं, इस देश में जाति का सबसे ज्यादा फायदा और जाति के नाम पर सबसे ज्यादा शोषण कौन लोग करते हैं, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो योगी जी को जाति की राजनीति सूट नहीं करती है, इसलिए वो जाति के खिलाफ लिखते हैं। लेकिन वो ये नहीं चाहते कि जातिवाद खत्म हो। जाके वो खाना खा लेते हैं शेड्यूल कास्ट के यहां, लेकिन वो डिस्पोजल प्लेट ले जाते हैं। वो तो कॉपीराइट का मसला है, नहीं तो एक वीडियो socialmedia पर वायरल हो रहा है, जो भी एक ऋचा चड्ढा की फिल्म आई थी, जिसमें वो मुख्यमंत्री को कहते कि ओ मुख्यमंत्री, दलितों के यहां खाना खाने का नाटक बंद करो, बहुत हो गया ये नाटक। खाना खाना है अगर दलितों के यहां तो वो खाओ जो हम खाते हैं, बासी रोटी खा के दिखाओ, जूठा खा के दिखाओ, मरा हुआ चूहा खा के दिखाओ। ये फाइव स्टार से खाना मंगवाकर साफ सफाई करवा के तुम खाना खा रहे हो। ये फिल्मी है लेकिन शानदार है, लेकिन दिखा नहीं सकते, आप देख लीजिएगा जो वो फिल्म है। लेकिन socialmedia पर आज रोहित वेमुला की ये तस्वीरें पूरा देश पूरी दुनिया में लोग याद कर रहे हैं। अगर हम उनके साथ खड़े होते तो आज रोहित वेमुला हमारे साथ होते। सोचिए किस तरह के आरोप लगाए थे। बीजेपी ने कहा था कि वो शेड्यूल कास्ट नहीं है, पिछड़ी जाति से हैं, तो क्या मार दोगे? किसी को सजा नहीं हुई। बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने राज्यसभा से इस्तीफा दिया था रोहित वेमुला के मामले पर, 10 लाख रुपए की आर्थिक मदद भी की थी। अभी मैं बीदर में था तो उनकी माताजी से मिला था मैं, तो इसलिए तमाम पोस्ट दिलीप मंडल ने लिखा है नाम रोहित वेमुला, यूनिवर्सिटी और शिक्षा को लोकतांत्रिक और जन जाति मुक्त बनाने के संघर्ष में आपका नाम हमेशा लिया जाता रहेगा। अमर होना इसे ही कहते हैं। अंतिम तस्वीर सुशील कुमार एससीयू। रोहित वेमुला अमर हैं, अजर हैं। सुशील शिंदे लिखते हैं, भाई रोहित वेमुला की लड़ाई बहन मायावती जी ने जमीन से लेकर संसद तक लड़ी और पीड़ित परिवार को अपनी ओर से 10 लाख की आर्थिक सहायता की। एक सच्चा दलित हितैषी उसे पीड़ित परिवार के दुख दर्द को समझ सकता है। आकाश आनंद ने ट्वीट किया है, रोहित वेमुला को याद करते हुए आकाश आनंद बोले, आज रोहित वेमुला की मौत को छह साल हो गए, न न्याय मिला है और न ही समाज बदला है। आज भी कई छात्रों को अछूत कहकर समाज में अपना उनका अपमान किया जाता है। रोहित वेमुला एक नायक है जो हमेशा दिलों में जीवित रहेंगे। योगी जी से पूछिए रोहित वेमुला की हत्या कैसे हुई थी। रोहित वेमुला हम शर्मिंदा हैं, तेरे मनुवादी कातिल जिंदा है। रोहित वेमुला जांच तक नहीं हुई। स्मृति ईरानी उस समय शिक्षा मंत्री थी, दत्तात्रेय मंत्री थे, कोई कार्रवाई नहीं। और ये तस्वीरें देखिए, विद्यार्थी परिषद के साथ झगड़े में दो केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और दत्तात्रेय के हस्तक्षेप के बाद जब हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी के टॉपर रोहित वेमुला की स्कॉलरशिप रोक दी गई और उन्हें हॉस्टल से निकाल दिया गया तो रोहित वेमुला यहाँ सोते थे, जिसका नाम उन्होंने बेलीवारा दिया था। नमन रोहित वेमुला, यूनिवर्सिटी और शिक्षा को लोकतांत्रिक और जाति मुक्त बनाने के संघर्षों में आपका नाम हमेशा लिया जाता रहेगा। अमर होना इसे ही कहते हैं। अंतिम तस्वीर सुशील कुमार की है। और ये देखिए, मुझे याद है, मुझे तो याद है दो केंद्रीय मंत्रियों ने कैसे अपनी निगरानी में इस हत्याकांड को अंजाम दिया था। राष्ट्रव्यापी विरोध के बाद दोनों मंत्री अपने पदों से हटाए गए, लेकिन छोटा मंत्रालय देना तो कोई सजा नहीं हुई। रोहित एक्ट आज तक नहीं बना, जुल्म जारी है, आज भी आपके बच्चों को मारा जा रहा है। और देखिए, राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह को का टिकट हो गया है नोएडा से। उनके एक और बेटे के जो है नीरज सिंह, उनका भी लखनऊ से टिकट पक्का माना जा रहा है। तो ये परिवार बाद में आएगा कि नहीं मुझे नहीं पता है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि S C S T O B C minority के लोगों को खुलकर अपनी बात कहनी चाहिए। इसलिए मैं बार बार कहता हूं कि socialmedia ही bahujanmedia है, socialmedia ही सच्चा मीडिया है। और आज पूरी दुनिया, पूरा देश बहुजन समाज के लोग रोहित वेमुला को याद कर रहे हैं। वो कौन लोग हैं जो अंबेडकर जयंती नहीं मनाते हैं? वो कौन लोग हैं जो रोहित वेमुला से नफरत करते हैं? वो कौन लोग हैं जो संविधान नहीं मानते हैं? उन्हीं को मैं मनुवादी, जातिवादी और ब्राह्मणवादी कहता हूं, और वही रोहित वेमुला के हत्यारे हैं। आपकी क्या प्रतिक्रिया? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।